सभी प्रीमित्रों को मेरा नमस्कार दोस्तों आज एक अध्भुद जड़ी बूटी के साथ फिर हाजिर हुआ हूँ दोस्तों ये बहुत ही दुरलब जड़ी बूटी हो चुकी है अब यदा कदाम को लोग को कहीं कहीं दिखाई पड़ती है तो सुच आज एक इसकी वीडिय भारत में दुरलब हो चुकी है कहीं कहीं दिखाई पड़ती कुछ कमपनियां इस जड़ी बूटी को काफी महेंगे दामों में बेशती है बहुत ही महेंगों दामों में बेशती है लेकिन हम लोग को फ्रीमिए जाती है अगर थोड़ा का प्रयास किया जाये तो चलिए दो डिटिए यहां पर फैली हुंञ है यह दए देख लिजी दोस्तों इस जड़ी पूट्य को हम लोग गोखरों के नाम से जानते हैं। यह देख लीजिए दोस्तों गोकुरू के नाम से जानते हैं तो दोस्तों यह किन बीमारी में फाइदा करती है चलिए हम आपको बताते हैं वीडियो इसकी मत करना वीडियो पूरी देखना तभी इसकी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी दोस्तों यह देख लीजिए यह है इसमें चारों तरफ काटे होते हैं यह छोटा सा यह फल है यही गोखुरू है दोस्तों यह जो हमारे किड्नी रोग होते हैं किड्नी रोग में इस्टोन वगारा हो जाते हैं उसमें यह अत्यन्त लाव है दोस्तों बहुत ही बेहतरी लाव है और दोस्तों मूत्र संबंधी जो बीमारियां होती है उसमें बहुत फायदा करता है जैसे किसी को पिसाब में बहुत ही जलन होती है पिसाब रुग रुग की होता है तो दोस्तों उसके लिए ये रामबाण है प्रियोग कैसे करना है दोस्तों आपको इसका जो काढ़ा है इसका फूल है तना है पत्ती है औ विलकुन सही हो जाएगी और इसी को तुरा है आपको इसका कणहा बनागे पीना हुआ जिस व्यक्ति को एगर पत्री आपको इसका कार पीना है यह देक लीज़े इसका का प्रदिन पीना है कम से कम दो महीने पीना है बहुत ही जल्दी अपने आप वह पत्री गल-गल के तूटके निकल जाएगी दोस्तों ये भारत में अपने पाज आने वाली जो ये औसदी है बहुत ही पावरफुल है और इसके प्रयोक तो बहुत है ये दिख लिजिसमें छोटे-छोटे काटे ट ये देख लिजी दोस्तों अगर दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो एक बार वीडियो को लाइक कर देना नहें दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों इसी तरह नएने जानकारी के साथ फिर हाजिर होंगे हम तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को म नमस्कार